महाराष्ट्र के Palghar में हुई संतों की हत्या के बाद अब uttar pradesh के बुलंदशहर से ऐसी ही घटना सामने आई है। बताया जा रहा है कि एक शख्स ने मंदिर परिसर में दो साधुओं की निर्मम तरीके से हत्या कर दी। वारदात को उस समय अंजाम दिया गया जब ये दोनों साधु सो रहे हैं। बुलंदशहर में anoopsahar कोतवाली क्षेत्र के पगोन गांव में एक शिव मंदिर है। शिव मंदिर में रहने वाले 55 वर्षीय साधु जगनदास और 35 वर्षीय साधु सेवादास की सोमवार रात हत्या कर दी गई। मंगलवार सुबह जब ग्रामीण मंदिर पहुंचे तो साधुओं के शव खून से लथपथ मिले। सूचना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया। पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। हालांकि गांव वालों ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। बुलंदशहर के एसएसपी संतोष कुमार सिंह ने घटना पर जानकारी देते हुए बताया, आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। शुरुआती जांच में पता चला कि कुछ दिन पहले आरोपी ने साधुओं का चिमटा उठा लिया था, जिसे लेकर साधुओं ने उसे डांट फटकार लगा दी थी। इसके बाद आरोपी ने आज दोनों साधुओं की हत्या कर दी। साधुओं के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। इससे पहले 16 और 17 अप्रैल की रात को महाराष्ट्र के Palghar से करीब 100 किलोमीटर दूर दो साधु और उनके ड्राइवर की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। भीड़ के हत्थे चढ़े साधु मुंबई के जोगेश्वरी स्थित हनुमान मंदिर के थे और दोनों साधु मुंबई से सूरत अपने गुरु के अंतिम संस्कार में जा रहे थे। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.